सब्सक्राइब तो यूट्यूब चानल और प्रेस ते बेल आइकन टिकेट लेटिस अपडेट्स नमस्कार पिंटो शिंग्यादो आप सभी का स्वागत करते हैं नियूज लाइब में अगर आलाकमान के फैसलों के समनांतर इस तरह से बेकलपी सरकारों के चलन को कम करना है तो आलाकमान को राधस्थान मामले में जल से जल फैसला लेना चाहिए हलाके असो कहलोत के करीवी शांती धारिवाल, धर्मेंदर राठोड और महस चोसी के मामले में मीडिया के सवालों का जबाब देते हुनों ने कहा कि फैसला कब होगा ये बहतर जबाब नेतरीतों ही दे सकता है पालेट ने कहा है कि कॉंगरेश पार्टी की अनुसासनात्मग समीती हो बहतर तरीके से बता सकती है आखिर अभी तक इस मामले में कारवाई क्यों नहीं हुई है राजस्थान से जुड़े इस मामले में पालेट ने ये भी कहा है कि रविधान सवाध्यक्ष की ओच से हाई कोर्ट में जो हलफ नामत दिया गया है उसके मुताबिक इस्तिपेश शुयक्षा से नहीं दिये गया थे इसलिए विशे शुयकार नहीं किया गया है तो फिर सवाल उठता है कि आखिरकार किसके दबाव में इस्तिपेश दिये गये थे क्या कोई दबाव दिया गया, लालस दिया गया या फिर धमकी दिया गया सचीर पालेट ने कहा है कि इस साल की आखिर में चुनाव है हम चुनाव की करीब जा रहे हैं राजस्थान का बजट भी पेश हो चुका है, ऐसे में कॉंग्रेस नेतितू को जल पार्टी से के बारे में फैसला लेना होगा, हम आगे किस तरह के बढ़ रहे हैं, बीजबी पार्टी और पीम मोदी खुद आकरामत प्रिचार शुरू कर चुके हैं, ऐसे में कॉंग्रेस को कि पार्टी अनुसासंग सबसे उपर है, फिर चाहे छुटा नेता हो या फिर बढ़ा नेता हो, यहीं बात हमारे प्रभारी शुकजिंदर सिंगरांधावा भी कह रहे हैं, उस समय CLP की बैठक शोनिया गांधी ने बुलाई थी, रास्थान कॉंग्रेस के सभी मिराय को कि अनुसास सनित्ता होई आदेश की पालन नहीं किया गया है, बागे सचीन पार्ट ने इस तरीके का बयान दिया है, उस पर आपकी क्या पतिक दिया है, बताईएगा कमेंट बोक्स में, धन्यवाद